दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप एमपी के अंदर कोई भी गवर्नमेंट फॉर्म भरते हैं तो आपको सबसे पहले एमपी ईएसबी में अपना प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन करना होता है, अपनी प्रोफाइल बनाना होता है। तो इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय एक लाइव डेमो फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा कि आपको अपनी प्रोफाइल कैसे बनाना है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं MP ITI training officer का फॉर्म चल रहा है और यहाँ पर ग्रुप थ्री सब इंजीनियरिंग का और यहाँ पर pre nursing selection test PNST और यहाँ पर एएनएम, यहाँ पर ये सभी फॉर्म के लिए आपको ये इसकी ज़रूरत पड़ती है। कोई भी आप फॉर्म भरेंगे ईएसबी का तो। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, मैं स्टेप बाय स्टेप सभी को बताऊंगा। अगर आप पहली बार फॉर्म भर रहे हैं, नए कैंडिडेट है, पहले से ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, तो आप अपनी प्रोफाइल कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर नई प्रोफाइल और अपडेट कैसे करना है, दोनों की लगभग सेम प्रोसेस है, तो मैं दोनों की प्रोसेस आपको बताऊँगा, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप 2024 में जो भी फॉर्म भरेंगे तो यहाँ पर कैसे आपको प्रोफाइल बनाना है तो मैं स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी प्रोफाइल बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पर E S B M P online dot G O V dot in की ऑफिशियल साइट पर आना है। तो दोस्तों इसकी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, डायरेक्ट आप लिंक के द्वारा इस पोर्टल पर आ जाएंगे। कैंडिडेट प्रोफाइल लिंक, तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप हिंदी में करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऊपर की साइड में हिंदी लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक करके यहाँ पर हिंदी में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर उम्मीदवार प्रोफाइल लिंक, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको कैंडिडेट प्रोफाइल लिंक, तो यहाँ पर प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आप पहली बार भर रहे हैं तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एडिट करना है प्रोफाइल में तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और अपनी प्रोफाइल का पासवर्ड रीसेट करना है तो यहाँ पर करना है आपको, इस पर क्लिक करना। दोस्तों अपनी प्रोफाइल का प्रिंट निकालना है तो यहाँ पर रीप्रिंट प्रोफाइल रिसीव इस पर क्लिक करेंगे और आपकी प्रोफाइल में अगर आपको मोबाइल नंबर नया जोड़ना है, पहले जो नंबर डला था वो गुम हो गया है या नहीं है चालू, तो नया नंबर जोड़ना है तो यहाँ पर mobile number update and forget password in profile registration through e K Y C verification, तो यहाँ पर जाएंगे, इस पर नया नंबर जोड़ सकते हैं। और यहाँ पर सर्च कैंडिडेट प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन, अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन किया है, आपके पास में रजिस्ट्रेशन आईडी नहीं है तो यहाँ पर आपको इस पर जाकर अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले तो आप नए कैंडिडेट है तो यहाँ पर प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन फॉर्म इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपके सामने आएगा, यहाँ पर क्या आपके पास पूर्व में पंजीकृत प्रोफाइल आईडी है, आपके पास में प्रोफाइल आईडी नहीं है, आप पहली बार बना रहे हैं तो यहाँ पर आपको नहीं पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आता है profile panjiyan, तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। उसके बाद में यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डालना है और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और ओटीपी प्राप्त करें, इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों जो मोबाइल नंबर डाला उस पर यहाँ पर आपका प्रोफाइल ओटीपी प्रविष्ट करें तो यहाँ पर आपकी जो मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी जाएगा वन टाइम, वो ओटीपी यहाँ पर डालेंगे और ओटीपी सत्यापन करें तो यहाँ पर आपको ओटीपी डाल के सत्यापन कर लेना है। फिर आपके मोबाइल पर दोबारा से एक ओटीपी जाएगा, उसमें आपकी प्रोफाइल आईडी और यहाँ पर पासवर्ड लिखा रहेगा, तो यहाँ पर आपको फिर से लॉगिन कर, कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर आप नए कैंडिडेट है या फिर आप प्रोफाइल अपडेट करना चाहते हैं तो भी यहाँ पर आप जा सकते हैं एडिट प्रोफाइल रजिस्ट्रेशन। फिर इस पर जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों फिर आपको मोबाइल नंबर पर जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड प्राप्त हुआ वो यहाँ पर डालेंगे और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और प्रोसीड टू फॉर्म एडिट इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर profile panjiyan ई के वाई सी करना है तो सत्यापन फॉर्म, क्या आप अभी प्रोफाइल को ई के वाई सी के द्वारा सत्यापन कराना चाहते हैं? अगर आपको एडिट करना है तो यहाँ पर दोस्तों यदि हाँ तो हाँ पर टिक करेंगे और ई के वाई सी ओ टी पी सत्यापन इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ाएं इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों ई के वाई सी ओ टी पी द्वारा सत्यापन, तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना है और यहाँ पर इस डब्बे पर आपको टिक कर देना है और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और जनरेट ई के वाई सी ओ टी पी इस पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप अपडेट कर रहे हैं तो यहाँ पर आपका आधार नंबर ऑलरेडी आ जाएगा, तो आपको टिक करके जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। दोस्तों फिर यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर जो आधार से रजिस्टर्ड है उस पर एक वन टाइम ओटीपी जाएगा, ओटीपी यहाँ पर डालेंगे और इस डब्बे पर टिक करेंगे, गेट डिटेल इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर फिर आपकी जो आधार से डिटेल्स है वो यहाँ पर ले ली जाएगी। तो दोस्तों आपको प्रोफाइल बनाने से पहले आपको अपने जो आधार कार्ड है उसमें सभी जो नाम की स्पेलिंग है, फादर्स नेम, सभी चीज़ों को अच्छे से अपडेट करा लें, उसके बाद में ही आप प्रोफाइल बनाएं। आपको जो प्रोफाइल बनाएं तो आपके टेंथ और आधार कार्ड में नाम सेम करवा लें, उसके बाद में ही आप यहाँ पर प्रोफाइल बनाइएगा। यहाँ पर आपका आवेदक का नाम आ जाएगा, यहाँ पर उपनाम और यहाँ पर पिता पति का नाम, यहाँ पर माता का नाम और यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ, जन्म तिथि आपको यहाँ पर दर्ज करना है। आपकी मार्कशीट के अनुसार अपनी जन्म तिथि दर्ज करें। उसके बाद में क्या आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी है, अगर आप एमपी के हैं तो हाँ करना है, नहीं है तो आप नो पर टिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, आप मेल कैंडिडेट है या पुरुष कैंडिडेट। यहाँ पर आप श्रेणी, आप अनारक्षित है, यूआर या फिर एससी या फिर एसटी या फिर ओबीसी, तो यहाँ पर दोस्तों आप जो भी आपकी कैटेगरी है वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में क्या आप आर्थिक रूप से ईडब्ल्यूएस कमज़ोर वर्ग में आते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों अगर आते हैं तो यहाँ करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आता है आपका उच्च शैक्षणिक योग्यता का स्तर, तो यहाँ पर दोस्तों आप उच्च शैक्षणिक योग्यता आपकी क्या है, यहाँ पर आठवीं, दसवीं, बारहवीं, आईटीआई, डिप्लोमा इंजीनियरिंग, स्नातक, स्नातकोत्तर, पीएचडी जो भी हो वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपका निवास का क्षेत्र ग्रामीण रूरल क्षेत्र में रहते हैं या फिर शहरी क्षेत्र में, अर्बन क्षेत्र में, वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में क्या आवेदक विकलांग हैं, अगर आप विकलांग हैं तो यहाँ पर यस करेंगे और यहाँ पर अपनी विकलांगता का ये डिटेल्स यहाँ पर सेलेक्ट करके दे देना है, नहीं है तो नो पर टिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आता है कि आप विवाहित हैं, अगर विवाहित हैं तो यहाँ पर आप हाँ करेंगे तो यहाँ पर यदि हाँ तो विवाह की तिथि यहाँ पर टाइप करना है। यहाँ पर जीवित बच्चों की संख्या कितने हैं वो टाइप करेंगे, अगर नहीं है तो यहाँ पर ज़ीरो लिख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर अंतिम बच्चे की जन्मतिथि और यहाँ पर क्या अंतिम बच्चे जुड़वा हैं, अगर हाँ तो यस नो ये डिटेल्स आपको दे देना है। यहाँ पर दोस्तों पत्र व्यवहार के लिए वर्तमान पता, तो यहाँ पर आपका जो भी वर्तमान के में पता है वो यहाँ पर डालेंगे। यहाँ पर मकान नंबर डाल देंगे, यहाँ पर गली मोहल्ला गांव का नाम, यहाँ पर क्षेत्र कॉलोनी का नाम, यहाँ पर तहसील का नाम, यहाँ पर राज्य सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर आपको अपने एरिया का पिन कोड डाल देना है। यहाँ पर दोस्तों आता है संलग्न दस्तावेज, तो यहाँ पर आवेदक के शरीर का स्थायी पहचान चिन्ह, तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक आपके शरीर पर कोई निशान होगा, आपका कोई कट मार्क होगा या फिर मोल होगा, जो भी हो वो यहाँ पर लिख देना है। जैसे यहाँ पर cut mark on left leg, तो इस तरीके से जैसे आपके चेहरे पर तिल है तो मोल ऑन फेस, इस तरीके से आपको लिख देना है। यहाँ पर परीक्षा कक्ष में प्रस्तुत किए जाने वाले फ़ोटो युक्त पहचान पत्र, तो यहाँ पर दोस्तों आप वोटर आईडी रखना चाहते हैं या आधार कार्ड को या ड्राइविंग लाइसेंस या पैन कार्ड, पासपोर्ट या अंकसूची फोटोग्राफ जिस पर हो वो, तो यहाँ पर वो अपना एक जैसे आधार को ही रखना चाहते हैं तो आधार सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर जो सेलेक्ट करेंगे वही आपको एग्ज़ाम सेंटर में ले जाना होगा। यहाँ पर दोस्तों क्या आपको फिंगर बायोमेट्रिक परीक्षण में कोई समस्या है तो यहाँ पर नहीं पर टिक कर देना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आता है अगर आप प्रोफाइल आपकी एडिट कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा do you want to edit change your documents, तो यहाँ पर क्या आप अपनी प्रोफाइल पंजीयन के दस्तावेज, इमेज, हस्ताक्षर, हस्तलिखित घोषणा, जन्म प्रमाण पत्र के अनुसार आपकी मार्कशीट टेंथ की जाति प्रमाण पत्र या विकलांगता सर्टिफिकेट, चुने गए ऑप्शन अनुसार शासकीय चिकित्सक द्वारा जारी किया प्रमाण पत्र। अगर आप दोबारा से अपडेट अगर करना चाहते हैं कुछ इनमें तो यहाँ पर हाँ कर सकते हैं, अगर नहीं करना चाहते हैं तो नो पर टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। जैसे आपको ये दोबारा से अपडेट करना है फ़ोटोग्राफ या फिर हस्तलिखित या मार्कशीट, तो यहाँ पर हाँ पर टिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों घोषणा पत्र, इस पर आपको टिक कर देना है और पंजीकरण संशोधित करें इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो मैं बता रहा हूँ वो यहाँ पर लगभग एडिट की, अपडेट की और नई प्रोफाइल की सेम प्रोसेस रहेगी, कुछ कुछ चेंज है, बाकी सभी चीज़ें सेम प्रकार से होगी। मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल द्वारा निर्धारित स्कैन दस्तावेज, फाइल, फोटो, हस्ताक्षर, हस्तलिखित टेक्स्ट। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कृपया नीचे दिए गए दस्तावेज का प्रिंट लेकर दिए गए बॉक्स में अपनी नवीनतम फोटो चिपकाएं एवं हस्ताक्षर तथा हस्ताक्ष हस्तलिखित टेक्स्ट लिखें। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो लिखेंगे उसका साइज़ यहाँ पर 220 के बी या इससे कम साइज़ में स्कैन कर अटैच करना होगा। तो यहाँ पर क्लिक है टू डाउनलोड टेम्पलेट, तो यहाँ पर दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं पीईबी, तो यहाँ पर प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड जो कि ईएसबी की तरफ से ये जो स्कैन करना है पड़ेगा इसको भर के।
तो यहाँ पर दोस्तों इसको आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है और यहाँ पर आपको इसको भरना है। तो यहाँ पर आपको अपना नवीनतम एक फ़ोटोग्राफ यहाँ पर अपलोड करना है। आपका फ़ोटो ध्यान रहे कि आपको यहाँ पर फ़ोटो के नीचे हिस्से पर फ़ोटो चिपकाएं और यहाँ पर दिनांक व आवेदक का नाम स्पष्ट होना चाहिए। आवेदन करने की तिथि से तीन महीने से पुराना अधिक फ़ोटो नहीं होना चाहिए। तो आपका फ़ोटो वाइट बैकग्राउंड का ही रखना है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है नोटिफिकेशन में, यहाँ पर अपना फ़ोटो चिपकाएंगे, यहाँ पर अपना हस्ताक्षर और यहाँ पर हेड राइटिंग लिखेंगे अपनी खुद की। तो यहाँ पर आपको हेड राइटिंग में दोस्तों यहाँ पर ये लिखना है, यहाँ पर स्वयं घोषणा सेल्फ डिक्लेरेशन। तो यहाँ पर मैं घोषणा करता हूँ कि मेरे द्वारा आवेदन में दी गई समस्त जानकारी पूर्णतः सत्य है। तो यदि मेरे द्वारा, तो ये लाइन आपको यहाँ पर ये इसके अंदर आपको उतार देना है। आप हिंदी में लिखना चाहे तो हिंदी में लिख सकते हैं, अगर इंग्लिश में लिखना चाहे तो यहाँ पर ये इंग्लिश वाली लाइन उतार देना है। तो ये सेम टू सेम आपको उतार देना है और इसको स्कैन करके आपको अपलोड करना है। तो आपको कैसे यहाँ पर लिखना है तो वो भी मैं आपको यहाँ पर व्यू सैम्पल इमेज, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से आपको अपना फ़ोटो लगाना है और यहाँ पर बॉक्स के बीचों बीच अपना सिग्नेचर करना है और यहाँ पर ये सेल्फ डिक्लेरेशन, तो स्वघोषणा पत्र, यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन इस तरीके से यहाँ पर ये लाइन को आपको सेम टू सेम ये दिखा रहा हूँ एग्जाम्पल, इस तरीके से आपको अपनी हेड राइटिंग में उतार देना है। इस तरीके से आपको नहीं लिखना है, मान लो आधा बाहर जा रहा है और यहाँ पर सिग्नेचर बाहर जा रहा है, फ़ोटो आदि बाहर जा रही, तो ये आपका रिजेक्ट हो जाएगा, सही तरीके से नहीं आएगा। तो आपको सैम्पल इमेज आप देख सकते हैं, एग्जाम्पल डेमो डिटेल्स यहाँ पर दी हुई है, तो आप इसे देखकर इस तरीके से ही आपको लिखना है। मुझे अपना फ़ोटो, तो यहाँ पर आपको ब्राउज़ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको जो हेड राइटिंग लिखा हुआ है तो मैं आपको अपलोड करके दिखाता हूँ आपको। जैसे इस तरीके से यहाँ पर अपनी जो फ़ोटो है वो आपको यहाँ पर क्रॉप कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं आपको क्रॉप करके दिखा रहा हूँ इस तरीके से। ये ये दोस्तों सैम्पल इमेज बता रहा हूँ आपको। इस तरीके से आपको अपनी जो इमेज को करना है एडजस्ट। तो यहाँ पर दोस्तों ये करेंगे, उसके बाद में राइट का निशान दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो फोटोग्राफ है वो यहाँ पर आ जाएगा। तो ये मैं डेमो डिटेल्स बता रहा हूँ सैंपल के तौर पर फ़ोटो अपलोड करके। उसके बाद में यहाँ पर सिग्नेचर, तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो सिग्नेचर है आपका यहीं से आपको इसको लेना है और उसके बाद में ये जो सिग्नेचर वाला बॉक्स है आपको यहाँ पर इसको क्रॉप करना है। उसके बाद में राइट करेंगे तो आपका सिग्नेचर आ जाएगा और यहाँ पर हेड राइटिंग ब्राउज़ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर जो आपका टेम्पलेट है उसमें यहाँ से आपको इस तरीके से आपकी जो हेड राइटिंग है वो यहाँ पर पूरी यहाँ पर आ जाना चाहिए। हेड राइटिंग वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है आपको अपनी हेड राइटिंग और राइट का निशान, तो यहाँ पर ये पूरा आ जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको लगता है कि सारा ये सही है, उसके बाद में यहाँ पर अपलोड फ़ोटो सिग्नेचर ये, तो आपको इन सभी पर टिक कर देना है कि मुझे स्पष्ट सही तरीके से दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर upload photo signature handwriting declaration इस पर आपको क्लिक कर देना है।
तो दोस्तों फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं आसानी से आपके ये फ़ोटो सिग्नेचर सभी आ जाएंगे। तो इस तरीके से आप आसानी से ये अपलोड कर देना है। कृपया सभी दस्तावेज संलग्न करें। यहाँ पर आपको जन्मतिथि के लिए आपको टेंथ की मार्कशीट यहाँ पर या आठवीं या बारहवीं जिसमें डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है वो यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। और यहाँ पर O B C S C S T से फॉर्म भरे हैं तो यहाँ पर ई डब्ल्यू एस से जो भी भरे हैं तो उसका जाति प्रमाण पत्र यहाँ पर स्कैन होकर अपलोड होगा। तो यहाँ पर दोस्तों जिसका साइज़ यहाँ पर आप जिसकी विड्थ सात सौ पिक्सल से 800 पिक्सल और हाइट 400 से 950 पिक्सल, तो ये हाइट में इसी फॉर्मेट में आपको अपलोड करना पड़ेगा जिसका साइज़ यहाँ पर। और दोस्तों यहाँ पर इनका जो साइज़ है 150 केबी से कम होना चाहिए, यहाँ पर जेपीजी फॉर्मेट में दिया है। तो यहाँ पर चलिए मैं साइज़ कैसे बनाना है वो भी आपको बताता हूँ। तो दोस्तों आपको अपने डॉक्यूमेंट का साइज़ कैसे बनाना है तो चलिए मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मान लीजिए आपकी ये मार्कशीट है तो ये सैम्पल डेमो डिटेल्स है। यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर ये मार्कशीट करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट को पेंट में जाकर ओपन कर लेना है। उसके बाद में रिसाइज वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको इस पर टिक करेंगे तो यहाँ पर एक विंडो ओपन होगी। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको पिक्सल पर क्लिक कर देना है और ये मेंटेन ये वाले इस पर टिक लगा इसको हटा देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर जाना है, आपको क्या, क्या मांगा है 700 से 800 इसकी विड्थ और यहाँ पर 400 से 950, तो ये यहाँ पर हम कर लेते हैं 750 बाई नौ नौ सौ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इसमें यहाँ पर आपको 750 लिख देना है और यहाँ पर 900 इस तरीके से। उसके बाद में ओके करेंगे तो यहाँ पर आपको ये साइज में फिर आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करके सेव अस इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपनी जो मार्कशीट है उसका नाम दे देना है, जो भी नाम देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको सेव कर लेना है। दोस्तों मान लीजिए आपका जो मार्कशीट है उसका साइज़ आपका डेढ़ सौ के बी से ज़्यादा जाता है तो यहाँ पर आपको मैं वो भी बता देता हूँ। तो आप फ़ोटोशॉप के माध्यम से भी इसका साइज़ कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको फ़ोटोशॉप खोलना है और आपकी जो मार्कशीट है उसको आपको यहाँ पर फ़ोटोशॉप में ले जाना है। तो इसका साइज़ कैसे कम करना है वो भी मैं बताता हूँ। तो यहाँ पर आपकी जो मार्कशीट है उसका अगर डेढ़ सौ के बी से ज़्यादा साइज़ है तो यहाँ पर फ़ोटोशॉप में ओपन कर लेना है जो फाइल का साइज़ बनाया आपने उसका। उसके बाद में फ़ाइल पर जाएंगे और सेव एस इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको दोबारा से डेस्कटॉप पे सेव कर लेना है और सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ये विंडो ओपन होगी। तो यहाँ पर आपको इसका साइज़ अभी फ़िलहाल एक एक सौ चौहत्तर के बी है। तो यहाँ पर आपको इसे और कम करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कम हो गया अट्ठासी के बी। तो इसे और बढ़ाएं तो यहाँ पर 102, तो यहाँ पर ये 102 के बी दिखा रहा है। तो आप यहाँ पर ज़्यादा कम ये पट्टी से यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको वन एम बी पी एस यहाँ पर ये सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद में ओके करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों जो आप ओके करेंगे यहाँ पर तो मान लीजिए ये वाला जो साइज़ है वो यहाँ पर सही बन गया है एक सौ छब्बीस के बी। तो यहाँ पर अपलोड करेंगे तो आसानी से अपलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप ब्राउज़ पर क्लिक करके ब्राउज़ पर क्लिक करके सेलेक्ट करेंगे और अप अपलोड बर्थ सर्टिफिकेट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसी प्रकार से आपको जाति प्रमाण पत्र का साइज बना के अपलोड कर देना है। और यहाँ पर दोस्तों अगर हैंडीकेप में आते हैं या फिर ये इनमें से, तो आप इन्हें भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ इन्हें खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट डिटेल इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो प्रोफाइल बनकर कंप्लीट हो गई है। यहाँ पर आपका सामान्य पंजीकरण, आपकी सभी डिटेल्स आ जाएगी। को प्रिंट प्रोफाइल रिसिप्ट इस वाले ऑप्शन पर जाकर यहाँ पर आपको इसका प्रिंट आउट निकाल कर सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर फिर आपको होम पेज पर जाना है और आपको जो भी फॉर्म भरना है, मान लीजिए ये वाला फॉर्म भरना है आपको M P I T I training officer का, तो यहाँ पर जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों इस पर टिक करेंगे, उसके बाद में कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना सामान्य पंजीकरण क्रमांक डालना है और जन्मतिथि इस वाले ऑप्शन पर यहाँ पर अपनी जन्मतिथि सेलेक्ट करेंगे। ESB का जो भी फॉर्म है वो यहाँ से इस तरीके से अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मध्य प्रदेश में ESB की तरफ से जो भी जितने भी फॉर्म निकलते हैं उसके लिए ये बनाना ज़रूरी है सभी को। तो दोस्तों इस तरीके से आप MP ESB profile registration 2024 में घर बैठे आसानी से बना सकते हैं अपनी प्रोफाइल। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।